आप सभी का बहुत बहुत welcome है हमारे YouTube channel Om graphics में। तो फ्रेंड्स, आज के इस tutorial में हम बात करेंगे किसी भी वेडिंग फोटो को अगर रिटच करना हो तो किस तरीके से करेंगे। आज इसका फुल प्रोसेस बताने वाले हैं। अगर आप एक एल्बम डिजाइनर हैं और फोटो जब आप बैलेंस करते हो तो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आता होगा, तो आज उसी मैटर पे आज हम बात करेंगे। इस tutorial में हम फुल्ली तरीके से बता देंगे कि किसी भी फोटो को अगर एडिट करके करिश्मा एल्बम से डिजाइन करना है तो किस तरीके से कर सकते हैं। हमारे डिस्प्ले पे जो फोटो दिख रहा है ये एक फोटो खींचा हुआ है वेडिंग का, और इसको हम रिटच करेंगे, बैलेंस करेंगे। किस तरीके से करते हैं देखिए हमारे वीडियो में। हमारे चैनल पर अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। ये हमारे डिस्प्ले पे फोटो रहा और इसका हम एक कॉपी बना लेंगे। कंट्रोल जे प्रेस करके हम एक कॉपी बनाएंगे। आपको कॉपी बनाने का जरूरत नहीं है, बाद में आफ्टर बिफोर दिखाने के लिए एक कॉपी बनाया। अब सबसे पहले तो हम इसका कर्व देखेंगे कि कर्व में कितना इसमें हम लाइट बढ़ा सकते हैं। तो कंट्रोल एम प्रेस कीजिए कीबोर्ड के बटन से, या फिर एडिट में, सॉरी इमेज में जाएं, एडजस्ट में जाएं और यहाँ पे देखिए कर्व लिखा हुआ है। कर्व में जाएंगे, कर्व में यहाँ से जो पैराग्राफ दिख रहा है यहाँ पे, इसको आप थोड़ा सा इस तरीके से ऊपर की ओर लेके जाएंगे तो लाइट थोड़ा सा फेस पे आ जाएगा। इसके बाद ओके कर लिए। सबसे पहला काम आप कर्व का ही कीजिए। उसके बाद आप लेवल खोल लीजिए कीबोर्ड के बटन से कंट्रोल एल प्रेस करके। कंट्रोल एल प्रेस किया हमने। अब यहाँ से देखिए शैडो हाईलाइट है और जैसे ही हम इसको हम थोड़ा सा आगे लेके जाएंगे, इसको हम थोड़ा सा आगे लेके जाएंगे और हाईलाइट को थोड़ा सा हम कम कर लेंगे तो ब्लैक एरिया जो है वो कम हो जाएगा। ओके किए, फोटो आफ्टर बिफोर आप देख सकते हैं। अब देखिए फोटो को थोड़ा सा जूम कर लीजिए और यहाँ पे देखिए एक दो तीन तिल है। सबसे पहले तो आप तिल को रिमूव करना सीखिए कि किस तरीके से हम तिल को रिमूव करेंगे। तिल को रिमूव करने का दो तीन तरीका है। जैसे देखिए स्पॉट हैंडिंग ब्रश टूल लिखा हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे और ये जो राउंड आया है इसको आप बड़ा कर लीजिए, अपोजिट क्लिक कीजिएगा माउस से और इसको थोड़ा सा बढ़ाइएगा तो इस तरीके का आएगा। यहाँ भी इतना है। अब देखिए हम जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे ये खत्म हो जाएगा। एक दो तीन खत्म हो गया तिल मेरा। हम फिर से बैक करते हैं यहाँ से, ये मेरा तीनों तिल फिर से वापस आ गया। अब यहाँ पे देखिए कि हैंडलिंग ब्रश टूल लिखा हुआ है, इस पे आप क्लिक करेंगे, सॉरी नीचे एक है पैच टूल। एक प्रोसेस तो हुआ ये स्पॉट हैंडलिंग टूल, उसके बाद पैच टूल। इस पे आप क्लिक करेंगे, फोटो को जूम कर लेंगे और इस तरीके से इसको घेरा बनाएंगे और उठा के यहाँ पे कहीं पे छोड़ देंगे। कंट्रोल डी से डी सेलेक्ट, यहाँ से खत्म। इस तरीके से यहाँ पे आप घेरा बनाइए और यहाँ लाके छोड़िए, ये खत्म। और यहाँ से इसको घेरा बनाइए और ये खत्म, ये खत्म हो गया।
अब प्रोसेस आता है फेस पे ब्रश चलाने का। फेस पे ब्रश चलाने का सबसे बेहतर तरीका हम आपको बताएंगे। यहां से आप ब्रश टूल को ले लीजिए या कीबोर्ड के बटन से आप बी प्रेस करेंगे तो सेम जगह पे आप आ जाइएगा। फोटो पे जब भी ब्रश चलाएं तो फोटो को जूम करके चलाएं, बड़ा करके चलाएं, ठीक है। अब देखिए फेस पे तो हम ये ब्रश लेके आ गए और यहाँ पे देखिए आपको ये दिख रहा है कलर, तो कलर पे क्लिक करेंगे और फेस जो है मेरा, फेस में आपको जहां सबसे ज्यादा अच्छा कलर दिख रहा होगा आप वहां से कलर को आप पिक कर लें। जैसे यहाँ पे मेरा कलर अच्छा खासा दिख रहा है, यहाँ पे कलर अच्छा खासा दिख रहा है यहाँ पे, तो वहां से क्लिक करके हम ओके कर लिए, ये कलर मेरा यहाँ पे आ गया। दूसरी बात है आप अल्ट प्रेस करके यहाँ से कलर ले सकते हैं। अल्ट प्रेस कीजिएगा और जहाँ पे से आपको कलर पिक करना है, जैसे यहाँ से कलर हमको उठाना है तो यहाँ से ले लिए, ठीक है। अब यहाँ से ब्रश टूल लीजिए और यहाँ देखिए मोड में आप नॉर्मल रखिएगा, मोड लिखा हुआ है यहाँ पे आप नॉर्मल रखिएगा। ओपासिटी आप लगभग 20-22 के आसपास रखेंगे, 20-22, और यहाँ फ्लो को भी आप 20-22 के पास ही रखें, ठीक है। इतना समझ गए। अब देखिए ब्रश का साइज जो राउंड दिख रहा है ये वाला, आप माउस के अपोजिट क्लिक करेंगे तो ये आ जाएगा। यहां से आप बड़ा कर सकते हैं, यहां से आप छोटा कर सकते हैं। तो हमने इतना का जरूरत है। यहां से आप इस तरीके से ब्रश को आप चला सकते हैं, इस तरीके से आप ब्रश का यूज कर लीजिए। ये हो गया ब्रश का यूज। मान के चलिए आप ब्रश का यूज कर लिए, उसके बाद आपको थोड़ा सा डाउट यहाँ पे लग रहा है कि इस पे हम किस तरीके से काम करें। तो देखिए यहाँ से आप एक क्लोन टूल का यूज कर सकते हैं। यहाँ पे क्लोन टूल लिखा हुआ है, क्लोन टूल को आप लीजिए और यहाँ से इसका ओपेसिटी को आप 50 कर लीजिए और फ्लो को 50 कर लीजिए, ठीक है। ये राउंड को आप छोटा कर लीजिएगा और कीबोर्ड के बटन से अल्ट प्रेस करके यहाँ से आप इसका पिक कीजिएगा और इस तरीके से आप जब ब्रश करोगे तो यहाँ पे जो दाग दिख रहा था, जो शैडो बना रहा था, वो खत्म हो गया। जैसे आपको यहाँ पे शैडो दिख रहा होगा, ये कुछ दाग धब्बा दिख रहा है, अल्ट प्रेस कीजिएगा उसके बाहरी वाले एरिया में अल्ट प्रेस करके और इस तरीके से आप धीरे धीरे इसको जब चलाएंगे तो ये खत्म हो जाएगा। ये देखिए यहाँ से खत्म हो चुका है। तो इस तरीके से इसका यूज कर सकते हैं। इतना समझ गए होंगे। अब देखिए यहाँ से आप सेलेक्टिव कलर में चले जाइए। सेलेक्टिव कलर आपको मिल जाएगा अल्ट आई ए एस प्रेस करके, या फिर इमेज में जाएं, एडजस्ट में जाएं और यहाँ देखिए सेलेक्टिव कलर है, ये चल जाइए। इसमें देखिए सेलेक्टिव कलर बहुत ही मस्त चीज दिया हुआ है Photoshop में।
रेड है, येलो है, ग्रीन है, सियान है, ब्लू है, तो इस तरीके से है। तो सबसे पहले हम येलो पे जाएंगे। येलो लिए, येलो लेने के बाद आप जो नीचे ब्लैक लिखा हुआ है, ब्लैक को आप माइनस की तरफ से थोड़ा सा लेके जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए रेड है, रेड को आप अगर प्लस करोगे तो जहाँ जहाँ रेड एरिया है वो थोड़ा सा डीप हो जाएगा। ब्लैक है, ब्लैक को भी आप थोड़ा सा बढ़ा लें, ब्लैक को थोड़ा सा बढ़ा लिए, इसको ओके कर लिए। ये लगभग लगभग मेरा फोटो बैलेंस हो चुका है और अच्छा खासा फिनिश हो चुका है। अब इसमें एक काम कर सकते हैं कि अगर कंट्रास्ट और ब्राइटनेस आपको देखना है तो यहाँ इमेज में जाएं, एडजस्ट में जाएं और यहाँ कंट्रास्ट एंड ये लिखा हुआ होगा कंट्रास्ट एंड ब्राइटनेस। इसका शॉर्टकट की होता है alt I A C. Alt I A C जब प्रेस कीजिएगा तो ये ब्राइटनेस एंड कंट्रास्ट खुल जाएगा। कंट्रास्ट को अगर हम कम करते हैं तो देखिएगा फोटो में क्या होता है। तो कंट्रास्ट को हम थोड़ा सा लगभग लगभग आप फाइव प्लस लेके जाएंगे और ब्राइटनेस को हम अगर बढ़ाते हैं तो थोड़ा सा देखिए लाइट इसमें आ गया। इतना ठीक है, इतना समझ गए होंगे आप भी। अब हम, हालांकि इसमें ज़रूरत नहीं है लेकिन फिर भी हम सारा टॉपिक इसमें बता देंगे कि किस किस चीज़ का आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद आप बैलेंस कर सकते हैं। बैलेंस करने के लिए कंट्रोल बी प्रेस कीजिए, इसमें कलर बैलेंस हो जाएगा। या फिर इमेज में चले जाएं, एडजस्ट में जाएं और यहाँ पे देखिए कलर बैलेंस लिखा हुआ है। कलर बैलेंस पे गए और यहाँ से हाईलाइट पे क्लिक कर लेना है और येलो है, ब्लू है, मेजेंटा है, ग्रीन है, सियान है और रेड है। हम येलो को अगर ब्लू के तरफ लेके जाएंगे तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा रेडिश टोन आ गया। इसको थोड़ा सा हम बस इतना लेके जाएंगे और ये रेड को है जो सियान के तरफ लेके आएंगे। सियान की तरफ लेके आए तो फेस में देखिए मेरा कितना चेंज हुआ, ये आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरीके का आप भी एडिट कर सकते हैं, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। अगर कुछ समझ में नहीं आए तो हमें कमेंट कीजिए, हम ज़रूर कुछ ना कुछ बताने का कोशिश करेंगे। ये बात आप समझ गए होंगे। उसके बाद आपके सिस्टम में अगर कोई फिल्टर है, मान के चलो नोजी बियर है, पोर्ट्रेचर है, कुछ भी है, अगर नहीं है तो हमारे पीछे वाले वीडियो में जाइए और वहां से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिए। हम सारा प्रोसेस पीछे वाले वीडियो में दे दिए हैं और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे देंगे, आप वहां से डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं। यहाँ फिल्टर में जाएंगे, इमेजेटिक्स में जाएंगे और यहाँ देखिए एक पोर्ट्रेचर नाम का एक फिल्टर दिया हुआ है। पोर्ट्रेचर पे क्लिक करेंगे पोर्ट्रेचर पे क्लिक करने के बाद यहाँ सेटिंग है, आप बाय डिफ़ॉल्ट ओके कर कर सकते हैं, आपका फोटो स्मूथ हो जाएगा। या फिर आप यहाँ से नॉर्मल, हाई, मीडियम कर सकते हैं। जैसे आपको हाई करना है, हाई पे क्लिक कीजिए, ओके कीजिए, फेस थोड़ा हाई आपका आ, ये हो जाएगा, मतलब क्लियर हो जाएगा, स्मूथ हो जाएगा। ये हाई हो गया, बैक करते हैं। अब यहाँ से जाएंगे, यहाँ फिर से गए और यहाँ बाय डिफॉल्ट करते हैं, ओके करते हैं। तो आप देखिए मेरा फेस कितना हुआ स्मूथ। तो एक चीज का ध्यान रखिए कि जब भी आप ब्रश टूल का यूज कर रहे हैं तो आपको फिल्टर लगाना हर हाल में जरूरी है। आप थोड़ा मोड़ा जब एडिट कर सक कर रहे हैं तो जरूरी नहीं है, लेकिन जब जब आप ज़्यादा ओवर एडिटिंग कर रहे हैं फोटो में तो फिल्टर लगाने से ये होता है कि आपका जहाँ पे आपका ब्रश थोड़ा मोड़ा इधर उधर हुआ होगा तो वो आपका मैनेज कर देता है। तो आशा करते हैं ये tutorial आपको पसंद आया होगा। हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए। और Photoshop में कुछ भी सीखना हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम उस टाइप का tutorial आपके सामने लेके ज़रूर से ज़रूर आएंगे। तो आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।